हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है। अगर आप बीटेक कर रहे हैं या बीएससी कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर Mathematics पूछा जाता है, तो हमारा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सुन, आज मैं आपके सामने बताऊंगा Taylor theorem for the function of two variable. सुन, फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल के लिए ये जो सीरीज है, एक्सपांशन है, जिसमें Taylor series और मैक्लोरिन सीरीज हम पढ़ते हैं। साइन एक्स है, कॉस एक्स है या लॉग वन प्लस एक्स है या ई की पावर एक्स, किसी भी फंक्शन का हम एक्सपांशन कर सकते हैं। वो हमने पहले पढ़ लिया है, वो फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल का कंसेप्ट था। आज function of two variable, मतलब अगर हमारे पास कोई भी फंक्शन टू वेरिएबल में है तो कैसे उसको एक्सपांड किया जाता है किसी पॉइंट के अबाउट। अगर उसी पॉइंट को अगर ओरिजिन कर दिया जाए तो वो मैक्लोरिन सीरीज हो जाती है ना, स्पेशल केस होता है। वो अब आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि taylor's theorem से कैसे हम function of two variable का एक्सपांशन करते हैं। तो सुन, शुरू करते हैं। तो सुन, बात करें, let f x y be the function of two variable and all the partial derivative of an order are finite and continuous for all at point x comma y। तो कैसे इसको एक्सपांड किया जाता है बेटा, इसको मैं सीधा आपको यहाँ लिख के बताऊंगा, फिर आपको यहाँ से भी समझ में आ जाएगा। बेटा अगर हमें एक्सपांड करना है ए और बी पे, तो यार ये हमारे पास आता है f x y is equal to f a comma b plus one upon one factorial. यहाँ पे आएगा हमारे पास x minus a partial derivative with respect to x, है ना, plus y minus b partial derivative with respect to b, मतलब y आएगा, I'm sorry, है ना, प्लस वन बाय टू फैक्टोरियल आएगा यहाँ पे, एंड ये आएगा x minus ए का होल स्क्वायर, यहाँ पे दो बार x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे, plus two x minus a y minus b, and यहाँ से हमारे पास आएगा f x y a comma b आ जाएगा, प्लस ये आएगा हमारे पास y minus B का whole square f y y, है ना, एंड ए कोमा बी। इस तरह से ये चलता रहता है। नेक्स्ट वन बाई थ्री फैक्टोरियल आएगा, फिर हमारे पास क्यूब की टर्म आएगी, है ना। तो अगर हमारे पास ए और बी पॉइंट दे रखा और फंक्शन दे रखा तो उसको हम बहुत इजीली यहाँ पे एक्सपांड कर सकते हैं by the using Taylor series concept, है ना, for the function of two variable, है ना। इस टाइप से अगर हमारे पास थ्री वेरिएबल की बात करेंगे तो वन बाय थ्री फैक्टोरियल आएगा, फिर x माइनस ए का क्यूब आ जाएगा, फिर ये थ्री बार x के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव ए कोमा बी आ जाएगा, है ना। फिर यहाँ पे वही जो लाइक ए प्लस बी का होल क्यूब वाला कंसेप्ट लग जाएगा, है ना। क्या नॉर्मली आपको एग्जाम में यहाँ तक पूछा जाता है। जैसे मैं आपके सामने एग्जाम्पल लेके चलता हूँ और इस एग्जाम्पल को समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे हमारे पास ये बोला जा रहा है कि आपके पास एक फंक्शन दे रखा है जैसे आपके पास ये बोला जा रहा है कि f is equal to यहाँ पे आपके पास है x square y plus three y minus का टू, और आपसे बोला जा रहा है कि x minus one and y plus two की टर्म में इसको यहाँ पे क्या करना है, एक्सपांड करना है। मतलब यहाँ पे आपसे ये बोला जा रहा है कि x is equal to one and y is equal to minus two के रेस्पेक्ट में इसको हमें क्या करना है, एक्सपांड करना है। क्लियर? तो बेटा हमें जब भी हमारे पास इस तरह से आता है तो हमारे पास जो फंक्शन आता है उसको हम कैसे लिखते हैं बेटा, f one comma minus two है ना, plus one by one factorial, बेटा ये आएगा x minus one and f यहाँ से हमारे पास ये आएगा x one comma minus two and plus ये आएगा बेटा y plus two and f y के रेस्पेक्ट में derivative one comma minus two, बेटा ये आएगा हमारे पास plus one by two factorial, ये आएगा हमारे पास x माइनस वन का whole square x x one comma minus two plus two x minus one y plus two, बेटा यहाँ पे एक्स वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा वन माइनस टू प्लस बेटा ये आएगा हमारे पास y प्लस टू का whole square f one comma minus two, यहाँ पे y y आ जाएगा, है ना। तो इस तरह से ये यहाँ पे चलता रहता है। बेटा हमें सब इन सब की वैल्यू चाहिए यहाँ पे, है ना। सबसे पहले हम एफ वन माइनस टू, तो बेटा जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पे वन, जहाँ पर वाई है वहाँ पे माइनस टू रख लेते हैं ना। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे इसका डेरिवेटिव अलग से निकाल के रख देता हूँ ताकि आपको चीज़ें यहाँ पे समझ में आ जाए। तो सर हम क्या करेंगे यहाँ पे, ये जो हमारे पास फंक्शन दे रखा है इसको हम x कोमा वाई ले लेंगे, तो ये आएगा हमारे पास x square y plus three y minus two, right. बेटा हम क्या करते हैं यहाँ पे इसकी वैल्यू रख लेते हैं ना, क्योंकि हमें वैल्यू भी चाहिए, चलो बाद में रखेंगे ना। हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसका पार्शियल डेरिवेटिव निकालते हैं विथ रेस्पेक्ट टू एक्स। तो बेटा ये आएगा हमारे पास टू एक्स वाई, बेटा हम पार्शियल डेरिवेटिव निकालेंगे विथ रेस्पेक्ट टू वाई, है ना। तो वाई के रेस्पेक्ट करेंगे तो यार ये आएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस थ्री। बेटा हम फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to x x, दो बार मैं करूंगा इसको, है ना। तो दो बार करूंगा तो एक और बार एक्स के रेस्पेक्ट करेंगे तो ये टू वाई आ जाएगा। फिर हम डिफ्रेंशिएट करेंगे पहले वाई के रेस्पेक्ट में फिर एक्स के रेस्पेक्ट में, वाई के रेस्पेक्ट में ऑलरेडी कर दिया, एक्स के रेस्पेक्ट करेंगे तो टू एक्स आ जाएगा। बेटा यहाँ पे दो बार वाई के रेस्पेक्ट करेंगे तो दो बार वाई के रेस्पेक्ट करेंगे तो वाई के रेस्पेक्ट में ये एक्स स्क्वायर प्लस थ्री, तो फिर तो जीरो हो जाएगा, है ना। तो इस तरह से हम यहाँ पे यहाँ पे इसकी वैल्यू निकालेंगे, राइट। अब हम क्या करेंगे, इन सब की वैल्यू पुट करेंगे ना। तो बेटा हमारे पास यहाँ पे क्या रहा है, अगर आप वैल्यू देखें यहाँ पे तो सुन एफ, यहाँ पे हमारे पास x और y की, तो x की वैल्यू वन, y की वैल्यू माइनस टू। तो बेटा जहाँ पर भी x है वहाँ पे वन, जहाँ पे y माइनस टू, तो बेटा ये आएगा माइनस टू एंड ये आएगा हमारे पास माइनस का सिक्स एंड माइनस का टू। तो बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू माइनस का टेन आ जाएगी, है ना। इस प्रकार से हम यहाँ पे भी इसकी वैल्यू निकालेंगे तो f x one comma minus two बेटा यहाँ रखेंगे तो यार y की जगह माइनस टू और x की जगह वन रखेंगे तो ये तो माइनस का फोर आ जाएगा। इसी टाइप से आप y one comma minus two रखेंगे तो बेटा ये आएगा one plus three, I think four आ रहा है हमारे पास। बेटा f x one comma minus two रखेंगे ना तो यार जहाँ पर भी वाई वहाँ माइनस टू तो ये तो माइनस का फोर हो जाएगा। इसी प्रकार से यह बेटा यहाँ पे वैल्यू रखेंगे वन कोमा माइनस टू तो यार ये तो हमारे पास टू हो जाएगा।
बेटा f y y one comma minus two, ये तो ऑलरेडी हमारे पास जीरो आ रहा है ना। ये सब वैल्यू उठा के आप कहाँ रख देंगे भैया, यहाँ रख देंगे, है ना। तो बेटा जहाँ आप यहाँ रखेंगे इसकी वैल्यू तो ये आएगा हमारे पास f x comma y is equal to f one comma minus two, बेटा ये तो आ रहा माइनस टेन। नाउ ये आएगा वन बाय वन फैक्टोरियल तो वन ही आता है, है ना। यहाँ से हमारे पास x माइनस वन और f x one comma minus two, बेटा ये माइनस का फोर आ रहा है हमारे पास, है ना। एंड प्लस बेटा ये आएगा y प्लस टू, इसकी वैल्यू y के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर रहे हैं तो यार ये हमारे पास फोर आ रहा है भैया, है ना। Plus one by two factorial तो टू होता है बेटा, x माइनस वन का होल स्क्वायर, बेटा f x x one comma minus two, तो बेटा f x one comma minus two जो आ रहा है वो माइनस का फोर आ रहा है, तो यार ये हमारे पास माइनस का फोर हो जाएगा। बेटा यहाँ पे f x y, f x y की वैल्यू टू आ रही तो टू यहाँ रखेंगे तो टू टू ज़ा फोर हो जाएगा यहाँ से, और ये आएगा x minus one y plus two, बेटा ये वाई वाई जो आ रहा है ये तो हमारे पास जीरो हो जाएगा, तो भैया मतलब ही नहीं बनता है ना। इस तरह से हम यहाँ पे इसको आगे एक्सपांड करते हैं, क्लियर है। अगर आप चाहें तो इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए, है ना। चाहो तो सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा एक्स कोमा वाई, है ना। बेटा ये आएगा माइनस का टेन, यहाँ से आप फोर कॉमन निकाल दीजिए, है ना। तो बेटा जब माइनस फोर कॉमन निकाल रहा हूँ तो ये आएगा एक्स माइनस वन, तो सुनिए यहाँ पे माइनस फोर कॉमन निकालेंगे तो ये हमारे पास आएगा वाई प्लस टू, है ना। एंड then यहाँ से भी हम यहाँ पे क्या करेंगे, सुनिए फोर निकालेंगे, चलिए तो हमारे पास जीरो हो गया, है ना। तो ये तो हमारे पास ऐसे चल बढ़ता रहेगा यहाँ पे। सुनिए यहाँ पे भी हम लोग माइनस का फोर कॉमन निकालेंगे तो माइनस फोर कॉमन निकालेंगे तो बेटा ये माइनस टू हो जाएगा, एंड यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी एक्स माइनस वन का whole square minus x minus one y plus two, इस तरह से हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आती जाएगी। तो ये हमारे पास सीरीज एक्सपांशन इसका होगा। इसमें एक क्वेश्चन और समझाता हूँ ताकि आपको बहुत इजीली समझना, बाकी मैंने समझा रखा है, इसको आप बहुत इजीली यहाँ पे समझ सकते हैं। सुनिए वाला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है हमारे पास यहाँ पे कि हमारे पास जो फंक्शन दे रखा है वो दे रखा है एफ हमारे पास यहाँ पे गिवन है f x y is equal to sine x y दे रखा है हमारे पास, है ना। और आपसे बोला जा रहा है कि x minus one and y minus pi by two, है ना। तो इसमें एक तो x is equal to one है and y is equal to pi by two पे हमें इसका एक्सपांशन करना है। जब आप इसके और अब टू सेकेंड डिग्री टर्म है तो बेटा यहाँ पे मैं इसको एक्सपांड करूंगा तो f x y is equal to बेटा यहाँ से हमारे पास क्या आएगा f one comma pi by two, बेटा ये हमारे पास आएगा, क्लियर है। प्लस ये आएगा वन अपॉन वन फैक्टोरियल और ये आएगा हमारे पास x minus one partial derivative with respect to x one comma pi by two plus ये आएगा y minus pi by two और partial derivative with respect to y one comma pi by two आ जाएगा, है ना। फिर इसी टाइप से हमारे पास यहाँ पे आएगा वन बाय टू फैक्टोरियल, ये आ जाएगा हमारे पास x माइनस वन का whole square f x x one comma pi by two plus यहाँ आएगा two X minus one y minus pi by two, बेटा ये आएगा partial derivative with respect to x and y one comma pi by two, है ना, प्लस ये आएगा बेटा y minus pi by two का whole square f y y one comma pi by two. इस तरह से हमारे पास ये चलता रहेगा, है ना, सेकेंड डिग्री टर्म तक हमारे पास ये आ जाएगा, है ना। बेटा हमें सबकी वैल्यू चाहिए, है ना, इन सबकी वैल्यू चाहिए तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको पार्शियल डेरिवेटिव करेंगे ना। तो बेटा एफ एक्स वाई आ जाएगा यहाँ पे, फिर ये आएगा हमारे पास एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो बेटा ये आ जाएगा साइन का हो जाएगा हमारे पास कॉस एक्स वाई और वाई आगे आ जाएगा, है ना। इसमें यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू वाई, है ना। जब वाई के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये एक्स आ जाएगा, कॉस एक्स वाई आ जाएगा, है ना। बेटा हमें एक्स एक्स के रेस्पेक्ट में, बेटा एक्स को एक और बार एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे तो कॉस का हो जाएगा माइनस का साइन एक्स वाई और वाई फिर आगे आएगा तो ये आएगा y square sine x y आ जाएगा। बेटा यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे फिर एक्स के रेस्पेक्ट में, बेटा एक्स यहाँ भी आ रहा है यहाँ भी आ रहा है, तो ये आएगा हमारे पास कॉस एक्स वाई और एक्स को छोड़ा इसका करेंगे, इसमें एक्स को छोड़ा इसका करेंगे तो माइनस का हो जाएगा, तो माइनस का x y sine x y आ जाएगा ना, क्योंकि हम एक्स के वाई आगे आ जाएगा, राइट। इसमें यहाँ पे इसको वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे तो ये वाई वाई आएगा यहाँ पे और कॉस का होगा माइनस का साइन एक्स वाई और चूंकि वाई के रेस्पेक्ट में करें तो एक्स आगे आएगा तो माइनस का एक्स स्क्वायर यहाँ पे आएगा साइन एक्स वाई। अब चूंकि ये पॉइंट पे हमें वैल्यू पुट करनी है तो बेटा ये वैल्यू पुट कर दीजिए यहाँ पे, है ना। तो ये वैल्यू उठा के आप यहाँ रखेंगे, है ना। तो बेटा यहाँ पे हम देखेंगे तो f one comma pi by two, तो बेटा जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पे वन, जहाँ वाई वहाँ पर तो बेटा इसकी वैल्यू वन आ जाएगी, है ना। नाउ ये रखेंगे तो f x one comma pi by two, तो बेटा जहाँ पर भी वाई है वहाँ पे पाई बाई टू और यहाँ रखेंगे वन पाई बाई टू तो बेटा तो जीरो हो जाएगा। तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। बेटा f one comma pi by two, है ना, तो बेटा जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पे तो वन और जहाँ पे एक्स वाई वहाँ पाई बाई टू रखेंगे one and pi by two, तो बेटा कॉस पाई बाई टू फिर जीरो हो जाता है, है ना। इसमें अब इसकी वैल्यू रखेंगे तो f x x one comma pi by two, बेटा जहाँ पर भी वाई है वहाँ पाई बाई टू रखेंगे तो माइनस का pi square by four and यहाँ पे साइन पाई बाई टू और साइन पाई बाई टू की वैल्यू कितनी होती है वन, तो बेटा ये आ जाएगा माइनस का pi square by four. Now यहाँ रखेंगे तो ये आएगा f x y one comma pi by two, बेटा जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पे वन, जहाँ पर वाई वहाँ पर तो साइन, जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पे वन, जहाँ पे वाई वहाँ पाई बाई टू तो कॉस पाई बाई टू हमारे पास जीरो हो जाता है। बेटा यहाँ रखेंगे तो यार यहाँ से हमारे पास एक्स की जगह वन वाई की तो ये पाई बाई टू हो जाएगा और यहाँ पे साइन पाई बाई टू इसकी वैल्यू वन होती है, बेटा ये आएगा हमारे पास माइनस का पाई बाई टू। इसी प्रकार से हम यहाँ निकालेंगे सुन वाई वाई, है ना, one comma pi by two, तो बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी वन का स्क्वायर तो वन ही होता है तो माइनस आ जाएगा और साइन पाई बाई टू की वैल्यू वन होती है तो ये माइनस वन हो जाएगा। सुन ये सब वैल्यू उठा के आप यहाँ रख दीजिए ना। बेटा जैसे ये वैल्यू उठा के आप यहाँ रखेंगे तो हमारे पास जो सीरीज आएगी f x comma y is equal to f one comma pi by two की वैल्यू वन आ रही है and plus one by one factorial. बेटा यहाँ से हमारे पास ये आएगा x minus one and f x One comma pi by two, तो बेटा तो जीरो हो जाएगा हमारे पास, है ना। बेटा यहाँ पे ये भी जीरो हो रहा है, है ना, plus y minus pi by two ये भी हमारे पास जीरो हो जाएगा, राइट। प्लस ये आएगा वन बाई टू फैक्टोरियल, यार यहाँ से हमारे पास आएगा एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, बेटा f x x one comma pi by two, बेटा माइनस का पाई स्क्वायर बाई फोर आ रहा है, तो ये आएगा माइनस का पाई स्क्वायर बाई फोर, ये वैल्यू हो जाएगी। नाउ सुनिए आएगा two x minus one y minus pi by two, बेटा f x y one comma pi by two, बेटा माइनस का पाई बाई टू आ रहा है इसकी वैल्यू, राइट। एंड नेक्स्ट हमारे पास ये रखेंगे तो ये आएगा y minus pi by two का होल स्क्वायर, बेटा इसकी वैल्यू हमारे पास माइनस का वन आ रही है ना, तो ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी। इस तरह से ये चलता रहेगा ना, प्लस यहाँ पे ये चलता रहेगा, है ना, क्योंकि हमें सेकंड डिग्री तक ही निकालना है तो टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो बेटा ये आएगा हमारे पास एफ एक्स वाई, ये तो हमारे पास वन आएगा बेटा, ये टर्म तो जीरो हो गई, और यहाँ से आप देखेंगे तो माइनस कॉमन आ रहा है, तो माइनस का वन बाई टू एंड सुन यहाँ पे चलो रहने दो, इतना ही काफ़ी है ना। तो ये आएगा हमारे पास एक्स माइनस वन का whole square pi square by four, बेटा यहाँ से भी कॉमन आएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा हमारे पास पाई, है ना, and x minus one y minus pi by two, और बेटा यहाँ से हमारे पास आएगा y minus pi by two का होल स्क्वायर। तो सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी सीरीज आ जाएगी। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे इसका सीरीज एक्सपेंशन करते हैं। तो सुन ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए इसको सॉल्व करने में आपको कितना टाइम लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी अगर आप C S I R NET, I I T JAM, GATE, C U T P G exam की तैयारी हमारे साथ करना चाह रहे हैं तो आप हमारा कोर्स Mathscare App पे बाय कर सकते हैं। कैसे आपको सब्सक्रिप्शन लेना है इसका वीडियो आप यहाँ जाके मिल जाएगा। बाकी हमारी जो differential calculus की पूरी प्लेलिस्ट है वो आप यहाँ जाके देख सकते हैं, यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे जाके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.